Hello everyone, welcome back to my channel. So आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि fish को कैसे स्टोर करके हम 10 से 15 दिनों तक रख सकते हैं fridge में। ये जो fish आप देख रहे हो ये कटला fish है और इस fish को हमने अच्छे से कट करके लिया हुआ है। ये बड़ी वाली fish थी जो कटला fish है, जिसको हमने शॉप से अच्छे से कट करके लाया हुआ था। आप देख सकते हो बहुत सारी fish है जो हमने फार्म से फिशिंग की हुई है। और अब ये जो कटला fish है जो छोटे छोटे साइज़ में हमने कट करके लाया हुआ है, और ये जो छोटा साइज़ का कटला fish है इसको भी हमने अच्छे से क्लीन करके लिया हुआ है। अंदर से भी इसके पेट का हमने निकाल के लिया हुआ है। अभी आप देख सकते हो ये अच्छे से क्लीन हो गई है। अभी इसको हम करेंगे स्टोर। स्टोर करने के लिए सबसे पहले हम डालेंगे टर्मरिक पाउडर और सॉल्ट ऐड करने वाले हैं और इसको हम अच्छे से मिक्स करके लेंगे हमारे fish के ऊपर। ये अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद इसको हम स्टोर होने के लिए fridge में रख देंगे। सबसे पहले ये अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद हम लेंगे एक बर्तन। यहाँ पे हमने प्लास्टिक का डब्बा लिया हुआ है स्टोर करने के लिए। आप चाहिए तो स्टील का डब्बे का भी यूज़ कर सकते हो। अभी ये जो छोटी fish है इसको हम डब्बे में डाल के पैक करके लेंगे। अभी ये बड़ी वाली हमारी कटला fish है जिसको हमने कट करके लाया हुआ है और ये फार्म फ्रेश और बोलते हैं ना फिशिंग करके हमने पकड़ी हुई fish है और ये बहुत ही फ्रेश fish है। डायरेक्ट पकड़ के हमने घर पे लाई हुई fish है, इसलिए इससे स्मेल आ ही नहीं रहा था। बहुत ही कम बोले तो मतलब ना के बराबर स्मेल इसका आ रहा था। और इसको हमने अच्छे से क्लीन वाटर में दो तीन बार क्लीन करके लिया हुआ है, तभी ये fish अच्छे से स्टोर हो पाएगी और ये ख़राब भी नहीं होगी। इसको भी हमने सेम प्रोसेस में टर्मरिक पाउडर और सॉल्ट लगा के मैरिनेट किया और इसको हमने पैक करके ले लिया। अभी हमारा सेकेंड बैच है, इसको भी हम सेम प्रोसेस में ही ये कर, मैरिनेट करने वाले हैं, पूरा प्रोसेस करने वाले हैं। हम इस fish को जो है हमारी कटला fish है, इसको हम सॉल्ट और टर्मरिक लगा के हमारा जो प्लास्टिक का डब्बा है इसमें डाल के हम इसको डीप फ्रीजर में रखने वाले हैं। और इस फ्री इस जो fish को आप 15 से 20 दिन तक डीप फ्रीजर में रख सकते हो। और आप चाहिए तो एक सेकेंड प्रोसेस भी है, वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। अभी जैसे कि हमने इसको अच्छे से टर्मरिक और सॉल्ट लगा के मैरिनेट किया है और इसको डब्बे में डाला है, इसमें हम पानी नहीं ऐड करने वाले हैं। सेकेंड प्रोसेस है, आप चाहिए तो इसमें पानी भर के डीप फ्रीज भी कर सकते हो। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो सिर है वो भी हमने कट करके लिया हुआ है। सिर के साइज़ से ही आपको पता चलेगा ये fish कितनी बड़ी है। और इसको भी हम अच्छे से अभी स्टोर करने के लिए पूरी तरह से इसको मैरिनेट करेंगे। और ये जो कटला fish है इसका जो फिशिंग का वीडियो आपको देखना होगा तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इसको ऐड कर लिया है, आप वहाँ जाके देख सकते हो। और उस इस fish की रेसिपी भी यहाँ पे है, वो भी आप देख सकते हो। अभी इस तरह से हमने सारे fish को अच्छे से प्लास्टिक के डब्बे में पैक करके लिया हुआ है। आप देख सकते हो ये अच्छे से हमारा जो मैरिनेट हो गया है पूरी तरह से। इसको भी हम एक डब्बे में भर के लेंगे। और ये हमारा जो fish है पूरी तरह से अभी स्टोर होने के लिए रेडी हो गए हैं। सारे जो fish हमने लिए हैं यहाँ पे ये अभी पूरी तरह से रेडी हो गए हैं। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी कितनी सारी fish के डब्बे रेडी हो गए हैं।
और यहाँ पे ये छोटी वाली भी Katla Fish ही है, जो हमारे फार्म से हमने पकड़ के लाई हुई है। और जो बड़ी वाली fish थी उसको हमने कट करके लाया हुआ है। अब ये सारी fish हम हमारे फ्रीजर में स्टोर करके रखेंगे। अभी ये पूरी तरह से हमारी fish पूरी तरह से स्टोर होने के लिए रेडी हो गई है। आपको भी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप भी इसी तरह से आपने fish को स्टोर कर सकते हो। और ये Fish storage की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.